Hello everyone, welcome to hpcompetitiveexams. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सिलेबस और selection process for the post of process server in Himachal high court. जैसा आप सभी को पता है, हिमाचल हाई कोर्ट में जो है क्लर्क की वैकेंसी निकली हुई है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, स्टेनोटाइपिस्ट, पीएन और इसके साथ साथ प्रोसेस सर्वर की भी वहाँ पे जो है पोस्टें हैं। इसकी टोटल नंबर ऑफ पोस्टों की बात करें तो 77 जो पोस्टें हैं वो ऑल ओवर हिमाचल में है, ठीक है। और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सिंपली प्लस टू पास है। आपने किसी भी स्ट्रीम से प्लस टू कर रखी है तो आप इस पोस्ट के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आपने मेडिकल से, नॉन मेडिकल, कॉमर्स या फिर आर्ट्स से कर रखी है प्लस टू, तो भी आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जो लास्ट डेट है वो है चौदह अक्टूबर दो हज़ार बाईस। जिन बच्चों को नहीं पता है, चौदह अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं प्रोसेस सर्वर की पोस्ट के लिए। और भी जो पोस्टें हैं, क्लर्क की पोस्टें हैं, उनके लिए भी जो है अंतिम जो तारीख है वो है चौदह अक्टूबर दो हज़ार बाईस। इससे पहले का जो हमारा वीडियो लेक्चर था उसमें जो हमारा क्लर्क की जो पोस्टें थी, ठीक है, क्लर्क का जो सिलेबस था, उसका सिलेक्शन प्रोसेस था, उसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम जो प्रोसेस सर्वर है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल जो है मैं आपको एक रफ, रफली आइडिया दे देता हूँ कि प्रोसेस सर्वर का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या है। ठीक है, सबसे पहले आपका एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जिसको हम जो है MCQ बेस्ड टेस्ट या फिर प्री टेस्ट इसको हम बोल सकते हैं। जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा आपका ये 50 मार्क्स का होगा, इसमें 50 क्वेश्चन आएंगे और एक घंटे का आपको समय दिया जाएगा, ठीक है। स्क्रीनिंग टेस्ट होगा सबसे पहले आपका, ठीक है, उसमें जो है 50 क्वेश्चन आएंगे और 50 ही मार्क्स होंगे उसके और एक घंटे का आपको समय दिया जाएगा। जो बच्चे स्क्रीनिंग टेस्ट को क्वालिफाई कर जाएंगे वो जाएंगे रिटन एग्जाम में, ठीक है, वो जाएंगे रिटन एग्जाम में, जिसमें आपको जो है एक एसे लिखना पड़ता है और एक लेटर लिखना पड़ता है। ये बिल्कुल वैसा है जैसे अगर आपने S S C C H S L दिया हो, ठीक है, S S C C H S L दिया हो तो उसका जो सेकंड पेपर होता है डिस्क्रिप्टिव, उसी तरीके से है इसका सेकंड पेपर, वो डिस्क्रिप्टिव पेपर है, जिसमें आपको जो है एक एसे लिखना है और एक लेटर लिखना है। उसके बाद जो इसमें भी क्वालिफाई हो जाएंगे, ठीक है, उनका बाद में होगा इवेल्युएशन। पहले जो पोस्टें निकली थी, ठीक है, मैं इसका Previous Year Paper भी आप तक प्रोवाइड करा दूंगा, उसका वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। उसकी पीडीएफ जो है आपको मिलेगी टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, और भी इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल वहाँ पे प्रोवाइड कराया जाता है Previous Year Paper. तो जो प्रोसेस सर्वर है और क्लर्क है, इनके Previous Year Paper यहाँ पे आपको जो है प्रोवाइड करा दिए जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो पहले जो वैकेंसी निकली थी दो हज़ार अठारह में, ठीक है, उसमें जो था, इसमें जो इवेल्युएशन था इसके स्थान पे था इंटरव्यू, ठीक है, वहाँ पे इंटरव्यू था। तो जो अब होगा, अब इवेल्युएशन होगा दस मार्क्स का, जो आपका रिटन टेस्ट होगा ये होगा चालीस मार्क्स का, और जो हमारा शुरू में स्क्रीनिंग टेस्ट था या प्री टेस्ट था वो था पचास मार्क्स का, ठीक है। किस तरीके से इसको बाइफर्केट किया हुआ है अब हम यहाँ पे जो है डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिएगा जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, सबसे पहले स्क्रीनिंग टेस्ट होगा आपका, मैक्सिमम मार्क्स मैंने आपको बताया फिफ्टी, टाइम जो आपको अलॉट किया जाएगा वो एक घंटे का दिया जाएगा, ठीक है।
इसमें मैक्सिमम मार्क्स 50 रहेंगे और टाइम जो आपको दिया जाएगा वो एक घंटे का इसमें समय दिया जाएगा। और screening test both in English and Hindi, जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा तो इसमें अच्छी बात यह है कि ये बोथ है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। इसके अलावा जो क्लर्क का हमारा एग्जाम था, क्लर्क का जो एग्जाम आता है जिसका स्क्रीनिंग टेस्ट होता है वो ओनली इंग्लिश में होता है, लेकिन जो प्रोसेस सर्वर है इसका आपका जो एग्जाम होगा वो इंग्लिश में भी क्वेश्चन होंगे और हिंदी में भी क्वेश्चन होंगे, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये MCQ बेस्ड है तो इसमें आपको चार ऑप्शन होंगे, ठीक है, जिसमें से एक ऑप्शन आपको चूज़ करना है और जो ओ एम आर सीट है ये जो है मैनुअली नहीं चेक की जाएगी, इलेक्ट्रॉनिकली जो है इस सीट सीट को जो है चेक किया जाएगा। Each question shall carry equal weightage of one mark, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है कि एक क्वेश्चन जो है एक मार्क्स का होगा। अब क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, तो इसका जो टॉपिक है वो है जनरल नॉलेज, ठीक है। क्वेश्चन कहाँ के होंगे, टोटल जो फिफ्टी क्वेश्चन होंगे वो जनरल नॉलेज के होंगे, ठीक है। उसके अलावा जो है उसमें जो इसको बाइफर्केट किया गया है वो है कि एक मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा, इसमें मैथमेटिक्स भी इंक्लूड कर दी गई है, जनरल साइंस भी इंक्लूड कर दी गई है, इंग्लिश, हिंदी, रीजनिंग, ठीक है, ऑफ प्लस टू स्टैंडर्ड, यानी कि प्लस टू स्टैंडर्ड की जो नॉलेज है वो इसमें आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। इसको कंबाइंड रूप से जनरल नॉलेज ही हम बोलते हैं। पचास मार्क्स का जो है टोटल आपका पेपर आएगा एक घंटे का, ठीक है, एक घंटे का। इसका Previous Year Paper मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, वीडियो लेक्चर, ठीक है। जो भी नए बच्चे जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम कंसिस्टेंटली जब तक आपका एग्जाम नहीं हो सकता, ठीक है, हो सकता है आपका एग्जाम जो है जनवरी या फरवरी में कंडक्ट हो, क्योंकि अभी जो है कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, तो आपका जो एग्जाम है हो सकता है जनवरी या फरवरी में कंडक्ट हो, ठीक है, जो आशा है तब तक कंडक्ट होगा, तो तब तक मैं वीडियो लेक्चर जो है आपको कंसिस्टेंटली प्रोवाइड कराऊंगा प्रोसेस सर्वर के लिए भी और हमारे क्लर्क के लिए, ठीक है। तो चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। तो जो हमारा फर्स्ट एग्जाम हुआ, स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ, इसमें पचास क्वेश्चन आए आपके, ठीक है, जो कि जनरल नॉलेज से रहे, मैथमेटिक्स के भी कुछ एक जो नॉर्मल से क्वेश्चन है, ठीक है, काफ़ी आसान पेपर आता है इसका। और उसके बाद जो है O M R sheet containing the answer की answer of M C Q question shall be got evaluated through electronic mode, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रॉनिक मोड से जो है इसको चेक किया जाता है। The candidate qualify in screening test shall be called for the written examination if they fall in ratio one ratio five. अब देखिएगा यहाँ पे हमारी जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है सेवेंटी सेवन, ठीक है, सेवेंटी सेवन पोस्टें हैं। तो जो स्क्रीनिंग टेस्ट है वो सबका होगा, यानी प्री टेस्ट सबका होगा, लेकिन जो रिटन टेस्ट होगा वो होगा आपका सतहत्तर इंटू पाँच अगर हम करें यहाँ पे सतारह सौ पचासी, ठीक है, तीन सौ पचासी, सॉरी तीन सौ पचासी बच्चों को जो है रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, यानी एक पोस्ट के लिए पाँच बच्चों को जो है बुलाया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए, जो आपका रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। रिटन टेस्ट कितना होगा, ये आपका जो है जितनी पोस्टें हैं, हो सकता है पोस्टें बाद में इंक्रीज़ कर दी जाए, डिक्रीज़ कर दी जाए, ठीक है, ये डिपेंड करता है कोर्ट के ऊपर, लेकिन जो पोस्टें हैं उनका वन रेशो फाइव जो कैंडिडेट है उनको बुलाया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए, ठीक है। रिटन टेस्ट किस तरीके से होगा वो यहाँ पे देगा। रिटन टेस्ट के जो मैक्सिमम मार्क्स है वो है फोर्टी, जो मैक्सिमम मार्क्स है इसके वो कितने हैं, चालीस है, और टाइम जो इसमें दिया जाता है वो एक घंटे का ही इसमें दिया जाता है, ठीक है। काम टाइम जो है काफ़ी अच्छा है। मार्क्स जो दे रखे हैं वो चालीस मार्क्स का आपका रिटन टेस्ट होगा और एक घंटे का इसमें समय दिया जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पे जो सब्जेक्ट है रिटन टेस्ट किस तरीके से होगा आपका, एसे राइटिंग हिंदी, एसे जो है आपको हिंदी में लिखना है, ठीक है। यहाँ पे जो है ऑप्शन नहीं दे रखे हैं ऐसे या फिर हिंदी में या इंग्लिश में लिखे आप, यहाँ पे डायरेक्टली कहा गया है कि ऐसे जो है आपका वो किसमें लिखना है, आपको हिंदी में लिखना है, ढाई ढाई सौ वर्ड का, दो सौ पचास वर्ड्स का, one topic out of three, तीन टॉपिक आपको दे दिए जाएंगे, ठीक है। तीन टॉपिक आपको दे दिए जाएंगे, जैसे वुमेन एम्पावरमेंट का दे दिया, महिला सशक्तिकरण के ऊपर आपको कोई ऐसे लिखना है, मैं भी प्रधानमंत्री हूँ, ठीक है, या फिर मैं एक प्रधानमंत्री हूँ, इसके ऊपर ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। मोबाइल की एडिक्शन के ऊपर ऐसे पूछा जा सकता है। तो बहुत सारे जो है टॉपिक्स बनते हैं जिनके ऊपर आपको ऐसे पूछा जा सकता है। तीन टॉपिक आपको दिए होंगे, उनमें से किसी एक टॉपिक पर जो है आपको ढाई सौ वर्ड में जो है ऐसे लिखना है। किस में लिखना है, हिंदी लैंग्वेज में लिखना है, ठीक है, ये हिंदी में लिखना है। इसके जो मैक्सिमम मार्क्स है वो पच्चीस दिए गए हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी हम डिस्कस करेंगे, जैसे मैं इसके वीडियो लेक्चर आप तक प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। जब हम इसका Previous Year Paper डिस्कस करेंगे तो जो है मैं आपको इसकी कट ऑफ, पिछला जो सिनेरियो था वो आपको सब कुछ बता दूंगा इसके बारे में। देखिएगा application letter in English in about hundred word, ठीक है। एसे जो पूछा गया था, एसे जो पूछा गया था वो हिंदी में था, एसे आपको लिखना है हिंदी में और एक लेटर आपको लिखना है, लेटर लिखना है आपको इंग्लिश में, लेटर या फिर कोई एप्लीकेशन लिखनी है आपको हंड्रेड वर्ड्स की इंग्लिश में लिखनी है। इसके जो मैक्सिमम मार्क्स है वो पंद्रह मार्क्स आपके काउंट होंगे। तो टोटल मार्क्स का आपका जो रिटन टेस्ट हो गया, जो रिटन टेस्ट आपका हुआ टोटल वो हुआ फोर्टी मार्क्स का, ठीक है। I hope आपको इतना आपको क्लियर हो गया। वेटेज उसको दी जाएगी, weightage shall be given to the candidate having good and legible handwriting, ऐसी जिसकी सुंदर हैंडराइटिंग हो, जिसको पढ़ा जा सके, अच्छी हैंडराइटिंग हो, उसको जो है वेटेज इसमें दी जाएगी, ठीक है। जिसको प्रेफरेंस दी जाएगी, जिसकी हैंडराइटिंग अच्छी हो उसको इसमें जो है प्रेफरेंस दी जाएगी। अब दो स्टेज हमने पार कर ली, स्क्रीनिंग टेस्ट पास कर लिया प्लस रिटन टेस्ट हमने पास कर लिया। अब जो थर्ड बची हमारी वो बची इवेल्युएशन। इवेल्युएशन होगी आपकी दस नंबर, ठीक है, दस नंबर की आपकी इवेल्युएशन होगी दस मार्क्स। तो दस मार्क्स को जो है फर्दर डिवाइड किया गया है। देखिएगा पहली है आपकी education क्वालिफिकेशन और जो सेकंड है वो है आपकी एक्सपीरियंस, ठीक है। दस नंबर को पाँच पाँच नंबर में डिवाइड किया गया है। पाँच नंबर है आपके education क्वालिफिकेशन के और पाँच नंबर जो है वो है आपके एक्सपीरियंस के। अब पाँच नंबर आपके education क्वालिफिकेशन के किस तरीके से लगेंगे वो हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे। देखिएगा अगर आपने प्लस टू कर रखी है या फिर इक्विवेलेंट कोई है आपके पास जो प्लस टू के इक्विवेलेंट है, कुछ अदर डिप्लोमा वगैरह कर रखा है जिसको प्लस टू के इक्विवेलेंट कंसिडर किया जाता है, तो आपके दो नंबर लगेंगे, ठीक है। ये नंबर तो सबके ही दो लगेंगे, ठीक है, ये तो जो है लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि इसके लिए प्लस टू जो है वो कंपलसरी है, जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो प्लस टू है, तो ये दो नंबर तो सबके लगेंगे, ठीक है। जो भी इवेल्युएशन तक पहुंचेगा उसके दो नंबर तो लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि प्लस टू तो जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन है इसकी। प्लस टू और इक्विवेलेंट फर्स्ट डिवीजन, अगर आपने प्लस टू फर्स्ट डिवीजन से पास की है तो आपके तीन नंबर लग सकते हैं, ठीक है। अगर आपने प्लस टू फर्स्ट डिवीजन से पास कर रखी है तो तीन नंबर लग सकते हैं, अगर सिंपल प्लस टू पास कर रखी है तो दो नंबर लग सकते हैं। एनी बैचलर डिग्री और अबव, अगर आपने प्लस टू के बाद कोई बैचलर डिग्री ले रखी है या मास्टर डिग्री ले रखी है, कोई अदर डिग्री ले रखी है, तो आपको जो है यहाँ पे मैक्सिमम जो है फुल मार्क्स आपके यहाँ पे लग सकते हैं पाँच में से पाँच, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स रखे गए हैं पाँच, जो कि अगर आपके पास कोई डिग्री है, बैचलर डिग्री है तो आपको लग सकते हैं, मास्टर डिग्री है तो भी पाँच ही लगेंगे। अगर आपने प्लस टू फर्स्ट डिवीजन से पास कर रखी है तो यहाँ पे तीन लगेंगे, अगर आपने सिर्फ प्लस टू कर रखी है तो दो लगेंगे, ठीक है। दो मार्क्स तो सबको मिलेंगे, क्योंकि इसेंशियल जो क्वालिफिकेशन रखी है पोस्ट भरने के लिए ही जो क्वालिफिकेशन है वो प्लस टू रखी गई है। और इसके अलावा जो पाँच नंबर हमारे बच गए, ठीक है, पाँच मार्क्स जो हमारे बच गए वो है एक्सपीरियंस के मार्क्स। एक्सपीरियंस किस तरीके से काउंट किया जाएगा? एक्सपीरियंस अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो एक नंबर, दो साल का एक्सपीरियंस है तो दो नंबर, तीन साल का है तीन नंबर, चार साल का है चार नंबर, पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो पाँच नंबर, ठीक है। Zero point five marks only be awarded for complete six month experience and no marks shall be awarded for period less than six month. देखिएगा यहाँ पे एक और क्राइटेरिया यहाँ पे नोट दे रखा है कि आपके पॉइंट फाइव मार्क्स भी लग सकते हैं अगर आपने छः महीने की कोई गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट में ट्रेनिंग कर रखी है, ठीक है, कोई आपके पास एक्सपीरियंस है तो लग सकते हैं आपके पास अगर छः महीने का कोई एक्सपीरियंस है। अगर छः महीने से कम का है तो कोई भी मार्क्स यहाँ पे नहीं लगेगा। अब देखिएगा जो फोर्थ पॉइंट है, final merit list shall be drawn on the basis of marks obtain in written test and evaluation. जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी आपकी वो फिफ्टी मार्क्स के बनेगी, फिफ्टी मार्क्स से बनेगी। फिफ्टी मार्क्स कौन से? जो फोर्टी मार्क्स आपके रिटर्न के थे प्लस टेन मार्क्स आपके इवेल्युएशन के, इनके बेस पे जो आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी। जो आपका प्री था वो जो है सिर्फ और सिर्फ हमारा क्वालिफाई था, यानी कि प्री अगर आप क्वालिफाई कर देते हैं, टॉप में अगर आप आ जाते हो तो आप रिटर्न देने के लिए एलिजिबल हो, सिर्फ उतना उसका काम था। लेकिन जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो रिटर्न और इवेल्युएशन के बेस पे बनेगी। यहाँ पे देखिएगा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के बारे में दे रखा है कि कहाँ पे जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए, और भी इसके बीच में क्लाउज दे रखे हैं कि जिनके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, जिस टाइम आप फॉर्म भरोगे उस समय जो है आपको सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा, वो एप्लीकेशन में उस सर्टिफिकेट का नंबर जो है सबमिट करना होगा, और जब भी डॉक्यूमेंट वैल्यूएशन होगा तो आपको उसकी ओरिजिनल कॉपी जो है वो वहाँ पे दिखानी पड़ेगी, ठीक है। ये था इसका सिलेक्शन प्रोसेस। आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगर आपकी कोई और क्वेरी है इससे रिलेटेड, कोई और डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मैं जहाँ तक होगा मैं आपकी कोई भी अगर डाउट है उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। उसका जो नंबर है मेरा व्हाट्सएप का वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching us, have a good day.